हेलो प्यारे बच्चों, आज हम लोग कक्षा बारह के भौतिक विज्ञान के प्रथम अध्याय का अध्ययन करेंगे, जिसका नाम है वैद्युत स्थैतिकी या स्थिर स्थिर वैद्युतिकी, जिसे हम इलेक्ट्रोस्टैटिक भी कहते हैं। विद्युत स्थैतिकी दो शब्दों से मिलकर बना हुआ है, एक है विद्युत, दूसरा है स्थैतिक। विद्युत यानी इलेक्ट्रॉन, स्थित मतलब स्टैटिक। तात्पर्य है विद्युत का तात्पर्य है आवेश और स्थैतिक का मतलब है विरामावस्था। अर्थात यह भौतिक विज्ञान की वह शाखा है जिसमें हम विरामावस्था के आवेश तथा उनसे होने वाले प्रभावों के बारे में अध्ययन करेंगे। जैसा कि हम लोग बचपन से देखते आए हैं कि यदि किसी वस्तु को किसी विलगित वस्तु के साथ घर्षण कराया जाए तो उस अवस्था में उस वस्तु के ऊपर आकर्षण करने का एक गुण उत्पन्न हो जाता है। जैसे हमने बचपन में देखा होगा कि अगर सूखे बालों पर कंघी करा जाए और उसको छोटे-छोटे कागज़ के टुकड़े के पास ले चला जाया जाए तो वह कागज़ के छोटे-छोटे टुकड़ों को अपनी ओर आकर्षित कर लेता है। इसी प्रकार अगर हम स्केल को, प्लास्टिक की स्केल को अपने सूखे बालों पर रगड़ करके कागज़ के टुकड़े के पास ले जाएं तो वो भी छोटे-छोटे टुकड़ों को अपनी ओर आकर्षित कर लेता है। यह आकर्षण का गुण घर्षण की वजह से आया है और इस आकर्षण के गुण को ही हम विद्युत कहते हैं। जो पिंड इस गुण को प्रदर्शित करते हैं हम कहते हैं कि वो विद्युतमय हो गए हैं, अथवा अर्थात वे आवेशित हो गए, चार्ज्ड हो गए हैं, उनके ऊपर आवेश आ गया है। यह जो घटना है सर्वप्रथम यूनान के एक दार्शनिक जिनका नाम थेल्स था, उन्होंने इसको देखा था। उन्होंने इसके बारे में ज़्यादा अध्ययन नहीं किया। कुछ समय बाद सन 1600 ईस्वी में गिलबर्ट नामक एक वैज्ञानिक हुए जिन्होंने इस, इसके बारे में गहन अध्ययन किया और उन्होंने बताया कि ऐसे बहुत से पदार्थ हैं जिन्हें अगर हम परस्पर आपस में घर्षण कराएं तो वे पदार्थों के अंदर एक दूसरे पदार्थों को आकर्षित करने का गुण आ जाता है और इसी गुण को विद्युत कहते हैं। जो पिंड इस गुण को दर्शाता है वो विद्युतमय अर्थात आवेशित कहलाने लगता है। हम अब ये आवेश कैसे उत्पन्न हुआ, क्या इसका कारण है, हम अगले स्लाइड में हम उसके बारे में अध्ययन करते हैं।
प्यारे बच्चों, जैसा कि हमने देखा था अभी कि घर्षण कराने पर पिंड पर आवेश उत्पन्न हो जाता है, वे आवेशित हो जाता है। बच्चों, आवेश पदार्थ का एक अवलाक्षणिक गुण है और प्रत्येक पदार्थ आवेशों से मिलकर बना होता है। जैसा कि हम जानते हैं कि पदार्थ अणुओं और परमाणुओं से मिलकर बना हुआ है और अणु और परमाणु के अगर हम संरचना की बात करें तो प्रत्येक परमाणु के केंद्र में, जिसे उसको नाभिक कहते हैं, धनावेश प्रोटॉन होता है तथा न्यूट्रॉन जिस पर कोई आवेश नहीं होता है होता है तथा उस नाभिक के चारों ओर रिक्त कक्षाओं में उतनी ही संख्या में इलेक्ट्रॉन वितरित होते हैं जितना नाभिक में प्रोटॉन होता है। इलेक्ट्रॉनों पर जितना ऋणावेश होता है उतना ही धनावेश प्रोटॉनों पर होता है। इस प्रकार एक विलगित अगर अणु अथवा परमाणु की बात किया जाए तो वह विद्युत उदासीन होता है। प्रत्येक पदार्थ इन्हीं अणुओं और परमाणुओं से मिलकर के बने होते हैं। अगर किन्हीं कारणों से इन अणुओं और परमाणुओं पर इन मूल कणों का असंतुलन उत्पन्न हो जाए, यानी अनबैलेंस हो जाए, तो उस स्थिति में उस अणु अथवा परमाणु पर आवेश उत्पन्न आ जाएगा तथा उसके कारण उस पदार्थ पर भी आवेश उत्पन्न हो जाएगा। जैसा कि यदि किसी पदार्थ पर या किसी अणु में किसी कारण से इलेक्ट्रॉनों की संख्या बढ़ जाए, प्रोटॉनों की संख्या घट जाए, तो इलेक्ट्रॉन यानी ऋणावेश है, उनकी संख्या बढ़ गई है, तो वह पिंड ऋणावेशित हो जाएगा। तथा यदि इलेक्ट्रॉनों की संख्या घट जाए, प्रोटॉनों की संख्या बढ़ जाए, तो जैसा कि प्रोटॉन धनावेशित हैं तो अतः वह पिंड धनावेशित हो जाएगा। और यदि उस पदार्थ में या उस अणु अथवा परमाणु में इलेक्ट्रॉनों अथवा प्रोटॉनों की संख्या समान रहे तो उस पिंड पर परिणामी आवेश का मान शून्य होगा। अतः इस प्रकार हम देखते हैं कि किसी भी चालक पर, किसी भी पदार्थ पर, अणु अथवा परमाणु पर आवेश का होना अथवा न होना मूल कणों के असंतुलन के ऊपर निर्भर करता है। यदि मूल कणों का असंतुलन होगा तो वह चालक या वह पदार्थ आवेशित हो जाएगा और यदि संतुलन होगा तो वह अनावेशित होगा। आवेश है परंतु उसमें जितना धनावेश है उतना ही ऋण आवेश है, अतः परिणामी आवेश का मान शून्य होगा। अब हम अगली स्लाइड में पढ़ेंगे कि किसी भी पिंड पर आवेश का आने की प्रक्रिया क्या है, अर्थात आवेशन के इलेक्ट्रॉन सिद्धांत के बारे में बात करेंगे।
बच्चों, जैसे अभी हमने देखा कि जब दो वस्तुएं जैसे कांच की छड़ को रेशम से अथवा फर को रबड़ या अंबर से सूखे बालों पर कंघा करने पर वे आवेशित हो जाते हैं, तो ये आवेश उत्पन्न होने का कारण क्या है, अब हम इसकी बात करते हैं। जैसा कि मैंने अभी आपको बताया था कि प्रत्येक पदार्थ अणुओं और परमाणुओं से मिलकर के बना होता है। एक विलगित परमाणु में अथवा अणु में के मध्य भाग, जिसे हम नाभिक कहते हैं, उसमें धनावेशित प्रोटॉन एवं अनावेशित न्यूट्रॉन केंद्रित होते हैं। उसके बाहर रिक्त कक्षाओं में उतने ही इलेक्ट्रॉन वितरित होते हैं जितना नाभिक पर धनावेशित प्रोटॉन केंद्रित होते हैं। इस प्रकार एक विलगित परमाणु अनावेशित होता है। हम दो परमाणुओं की बात करते हैं जिनमें इलेक्ट्रॉनों की संख्या भिन्न भिन्न है, तथा आपने ये भी पढ़ रखा है कि किसी भी विलगित परमाणु के बाहरी कक्ष से एक इलेक्ट्रॉन को निकालने के लिए हमें जितनी ऊर्जा की आवश्यकता होती है, हम उसका, उसे हम उसका आयनन विभव यानी आयोनाइजेशन पोटेंशियल कहते हैं। अगर दो अलग-अलग पदार्थ जिनके आयनन विभव यानी आयोनाइजेशन पोटेंशियल अलग-अलग हैं, हम उन्हें ले लेते हैं, अर्थात एक पदार्थ जिसका आयनन विभव कम है तथा दूसरा पदार्थ जिसका आयनन विभव अधिक है। अब अगर हम इनके मध्य घर्षण करते हैं, फ्रिक्शन करते हैं, तो आप जैसा पढ़ सकते हैं इलेवेंथ में कि घर्षण करने पर ऊष्मा उत्पन्न होती है, ऊर्जा उत्पन्न होती है, जो उन्हीं पदार्थों पर स्थानांतरित होती है, धीरे-धीरे उन पे जाएगी। यदि परमाणुओं के पास ऊर्जा जाएगी, ऊष्मा जाएगी, तो उनकी ऊर्जा बढ़ेगी और वह सर्वप्रथम न्यूनतम आयनन विभव के मान को प्राप्त करेगा। जैसे ही न्यूनतम आयनन विभव के परमाणु के पास उतनी ऊष्मा उत्पन्न हो जाएगी, वह अपने ना अपने कक्ष के से इलेक्ट्रॉन को मुक्त कर देगा और यह मुक्त इलेक्ट्रॉन दूसरी वस्तु अथवा दूसरे परमाणु द्वारा ग्रहण कर लिया जाएगा। इस प्रकार एक परमाणु पर या एक पदार्थ पर इलेक्ट्रॉनों की संख्या की कमी हो जाती है। चूँकि प्रोटॉन नाभिक से नहीं हट सकते हैं तो वहाँ पर प्रोटॉनों की संख्या अधिक हो जाती है, अर्थात धनावेशित मूल कणों की संख्या बढ़ जाती है और वह पदार्थ धनावेशित हो जाता है। वहीं दूसरी तरफ हायर आयोनाइजेशन पोटेंशियल, जैसा कि फिगर में दिखाया गया है, अधिक आयनन विभव के पदार्थ अथवा परमाणु के पास वह इलेक्ट्रॉन चला जाता है, जिससे वहाँ पर इलेक्ट्रॉन का एक्सेस हो जाता है, इलेक्ट्रॉन अधिक हो जाते हैं। इलेक्ट्रॉनों की संख्या बढ़ने एवं प्रोटॉनों की संख्या कम होने के कारण वहाँ पर वह पदार्थ अथवा अणु ऋणावेशित हो जाता है। इस प्रकार हम यह देखते हैं कि जब दो अलग-अलग आयनन विभव के पदार्थों में परस्पर घर्षण कराते हैं तो कम आयनन विभव का पदार्थ जो कि इलेक्ट्रॉन को मुक्त करता है, अर्थात उस पर इलेक्ट्रॉन की कमी होती है, वह धनावेशित तथा अधिक आयनन विभव का परमाणु जो इलेक्ट्रॉन को ग्रहण करता है, वहाँ इलेक्ट्रॉनों की अधिकता होती है, वह ऋणावेशित हो जाता है तथा उन पर आवेश उत्पन्न हो जाते हैं। आवेशन की इस क्रिया में कुछ अन्य घटनाएँ भी होती हैं, कुछ अन्य प्रभाव भी होते हैं, जिसको हम अगली स्लाइड में देखते हैं। बच्चों, जैसा भी हमने पढ़ा कि यदि दो विलगित पदार्थों को परस्पर घर्षण कराएँ तो उनके ऊपर आवेश उत्पन्न हो जाते हैं, जिसमें कम आयनन विभव का जो पिंड होता है वह धनावेशित तथा अधिक आयनन विभव का पिंड ऋणावेशित हो जाता है। इस प्रकार दो प्रकार के पिंड हमें प्राप्त होते हैं, एक धनावेशित पिंड यानी जिस पर धनात्मक धनात्मक आवेश है, दूसरा ऋणा ऋणावेशित पिंड जिस पर ऋणात्मक आवेश आ गया है। जहां आवेश की बात करें तो एक प्रोटॉन पर जो आवेश की मात्रा होती है वह plus one point six into ten to power minus nineteen coulomb तथा वहीं एक इलेक्ट्रॉन पर आवेश की बात करूं तो वह minus one point six into ten to power nineteen coulomb होता है। अब इस आवेश के उत्पन्न होने की स्थिति में उस परमाणु पर के द्रव्यमान एवं घनत्व एवं आयतन पर क्या प्रभाव पड़ेगा उस पिंड पर, अब उसकी बात करते हैं। बच्चों, जैसा कि हमने अभी पढ़ा कि यदि वस्तु धनावेशित होती है तो उस पर से इलेक्ट्रॉनों की संख्या की कमी होती है। यदि इलेक्ट्रॉनों की संख्या की कमी होगी तो उस परमाणु से या उस पदार्थ से द्रव्यमान की भी कमी होगी। वहीं यदि वस्तु ऋणावेशित होती है तो उस पर इलेक्ट्रॉनों की संख्या की वृद्धि होती है। यदि इलेक्ट्रॉनों की संख्या की वृद्धि हो रही है तो उस पदार्थ या उस परमाणु में द्रव्यमान की वृद्धि होती। हालाँकि यदि हम द्रव्यमान की बात करें तो पदार्थ की तुलना में यह द्रव्यमान की वृद्धि नगण्य होती है। अब इस द्रव्यमान के बढ़ने को हम एक ट्रिक से भी देख सकते हैं, जैसे जोड़ पर घटना और घटाने पर बढ़ना। तात्पर्य यह है, जोड़ अर्थात धनावेश होने पर, धनावेश होने पर इलेक्ट्रॉनों की कमी होगी और इलेक्ट्रॉन कम होगा तो द्रव्यमान घटेगा। वहीं घटना अर्थात ऋणावेशित होना, ऋणावेशित होने पर इलेक्ट्रॉनों की संख्या बढ़ना है और अगर इलेक्ट्रॉन संख्या बढ़ेगी तो द्रव्यमान का मान बढ़ेगा।
परंतु मैंने अभी आपसे कहा ना कि ये जो द्रव्यमान है, इसकी तुलना में आयतन में वृद्धि ज़्यादा होती है। द्रव्यमान की जो वृद्धि है वह नगण्य होती है, लेकिन आयतन में ज़्यादा वृद्धि होती है। जब वस्तु धनावेशित या ऋणावेशित होती है तो दोनों ही स्थितियों में उसके आयतन में वृद्धि होती है। जब वस्तु धनावेशित या ऋणावेशित होती है तो उस स्थिति में उसके घनत्व में कमी आती है। अब इसको एक प्रश्न के माध्यम से हम लोग करते हैं। जैसे देखें आप, प्रश्न है कि यदि किसी वस्तु से 100 इलेक्ट्रॉन निकाले गए हैं तो उसके द्रव्यमान में कितनी कमी आएगी? तो यहाँ ध्यान से देखें उत्तर में निकाले गए इलेक्ट्रॉनों की संख्या कितनी है? 100। और एक इलेक्ट्रॉन का द्रव्यमान कितना होता है? वो होता है नौ दशमलव एक गुणे दस की घात माइनस इकतीस किलोग्राम। तो 100 इलेक्ट्रॉन का कितना द्रव्यमान होगा, जरा उसकी बात करें तो 100 गुणे nine point one into ten to power minus thirty one K G, अर्थात nine point one into ten to power minus twenty nine K G, जो बहुत ही कम है, इसीलिए ये बात है। लेकिन अगर, अगर कोई कण या पिंड आवेशित होता है तो वहाँ पर उसके द्रव्यमान में परिवर्तन होगा। धनावेशित है तो कमी और ऋणावेशित है तो अधिकता होगी। प्यारे बच्चों, हम आवेशों के अब गुणधर्म के बारे में बात करेंगे। आवेश निम्नलिखित गुणधर्मों को प्रदर्शित करते हैं। जैसे नंबर एक, दो सजातीय आवेश यानी समान आवेश, अर्थात धनावेश धनावेश को तथा ऋण आवेश ऋण आवेश को एक दूसरे को सदैव प्रतिकर्षित करते हैं, अर्थात एक दूसरे को दूर हटाने के लिए बल आरोपित करते हैं। वहीं दो विजातीय आवेश अर्थात असमान आवेश, कहने का तात्पर्य है एक धनावेश हो और दूसरा ऋण आवेशित पिंड हो, वो सदैव एक दूसरे को आकर्षित करते हैं, यानी एक दूसरे की तरफ खींचते हैं। बच्चों, एक बात गौर से ध्यान दें कि आवेश का मान उस पिंड के वेग पर निर्भर नहीं करता है तथा स्थिर आवेश, ध्यान से सुनिएगा, स्थिर आवेश केवल विद्युत क्षेत्र उत्पन्न करता है एवं गतिमान आवेश विद्युत क्षेत्र, चुंबकीय क्षेत्र, विद्युत चुंबकीय विकिरण उत्सर्जित करता है। फिर से ध्यान दीजिएगा, गतिमान आवेश विद्युत क्षेत्र, चुंबकीय क्षेत्र, विद्युत चुंबकीय विकिरण को उत्सर्जित करता है। द्रव्यमान के बिना आवेश का अस्तित्व संभव नहीं है, परंतु बिना आवेश के द्रव्यमान का अस्तित्व संभव है। अर्थात यदि एक कोई पिंड जहां पर द्रव्यमान है तो उस पर आवेश आ सकता है, उस पर आवेश हो सकता है। बिना द्रव्यमान के पिंड के पास आवेश संभव नहीं है, परंतु यदि पिंड के पास द्रव्यमान है तो यह आवश्यक नहीं है कि उस पर आवेश हो, अर्थात वह विद्युत उदासीन हो सकती है, अर्थात उसमें जितना धनावेश है उतना ही ऋण आवेश होता है। याद रखिएगा, आवेश सदैव संरक्षित होता है, अर्थात वह आवेश संरक्षण के सिद्धांत का पालन करता है, जिसे हम आगे अभी पढ़ेंगे, तथा आवेश सदैव क्वांटीकृत होता है, अर्थात ये क्वांटाइजेशन के नियम का ओबे करता है, जिसे हम अब आगे पढ़ते हैं। आवेश संरक्षण का सिद्धांत। इस सिद्धांत के अनुसार आवेश सदैव संरक्षित होता है, अर्थात आवेशों को न तो उत्पन्न किया जा सकता है एवं न ही इसे नष्ट किया जा सकता है। इसे मात्र एक वस्तु से दूसरे वस्तु में स्थानांतरित किया जा सकता है। यह नियम बेंजामिन फ्रैंकलिन द्वारा दिया गया था। इसका सबसे बढ़िया उदाहरण अभी जब हम लोगों ने इलेक्ट्रॉन सिद्धांत की बात की थी तो वहीं देखा था कि एक विलगित परमाणु के नाभिक में जितने धनावेश थे उतने ही उसकी बाहरी कक्षा में ऋणावेश थे, अर्थात उस पर कुल आवेश की संख्या शून्य थी। वहीं दूसरे परमाणु में भी यही स्थिति थी, लेकिन जब उनको परस्पर आपस में घर्षण करा दिया गया तो घर्षण के बाद एक परमाणु से या एक पदार्थ से कुछ इलेक्ट्रॉन दूसरे परमाणु अथवा पदार्थ पर चले गए। अब अगर हम उनके कुल धनावेश और कुल ऋणावेशों को योग किया जाए तो पुनः हम ये देखते हैं कि दोनों ही पदार्थों या दोनों ही परमाणुओं में जितना धनावेश है वो उनके घर्षण से पहले यानी उन पर आवेश उत्पन्न होने से पहले भी उतना ही था, तथा जितना ऋणावेश है वो भी अभी अभी हमको उतना ही प्राप्त होता है, जो यह दर्शाता है कि आवेशों को न तो उत्पन्न किया जा सकता है ना ही इसे नष्ट किया जा सकता है। इसे मात्र एक वस्तु से दूसरे वस्तु पर या एक पिंड से दूसरे पिंड पर स्थानांतरित किया जा सकता है। इसका अच्छा उदाहरण आपके सामने दिखा हुआ है, देखें यूरेनियम 92 238, ये जब ब्रेक हुआ तो थोरियम 90 प्लस 234 प्लस 2 H E four बना। अब यहाँ देखें बाईं ओर जो नाभिक में उपस्थित न्यूक्लियनों की संख्या थी वो 92, वहीं दाईं ओर की बात करें तो 90 thorium plus 2 helium, total 92। इस तरह पहले भी आवेश 92 और बाद में भी आवेश 92, अर्थात यह आवेश संरक्षण के सिद्धांत का पालन कर रहा है। इसी सिद्धांत के अनुसार एक एक घटना की बात हम करते हैं जिसे हम कहते हैं युग उत्पादन एवं युग विनाशी की घटना। युग उत्पादन की घटना के अनुसार जब एक गामा पार्टिकल अथवा फोटॉन टूटता है तो वह एक पॉजिट्रॉन और एक एंटी पॉजिट्रॉन बनाता है, जिसे हम एक इलेक्ट्रॉन या पॉजिट्रॉन भी कहते हैं, और इसमें एक अधिक ऊर्जा निकलती है जो लगभग एक दशमलव जीरो दो एम ई वी से अधिक होती है। अर्थात यहाँ एक फोटॉन या एक गामा पार्टिकल टूट करके एक पॉजिट्रॉन और एक एंटी पॉजिट्रॉन बना ले रहा है, एक जोड़ा बना रहा है, और इस वजह से इस घटना को हम युग उत्पादन की घटना कहते हैं। वहीं इसके विपरीत जब एक पॉजिट्रॉन और एक एंटी पॉजिट्रॉन परस्पर अभिक्रिया करते हैं, परस्पर संयोग करते हैं, तो वो एक दूसरे को विद्युत उदासीन कर कर गामा पार्टिकल या फोटॉन बनाते हैं, जिससे वहाँ ऊर्जा मुक्त होती है और इस घटना को हम युग्म विनाशी की घटना कहते हैं। इस प्रकार यह दोनों ही घटनाएँ आवेश संरक्षण के सिद्धांत का पालन करती हैं। आवेशों का क्वांटीकरण यानी क्वांटाइजेशन थ्योरी ऑफ चार्जेस। आवेश एक क्वांटीकृत राशि। क्वांटीकृत का मतलब होता है कि एक निश्चित मान को ही ग्रहण करना तथा एक मान से दूसरे मान के बीच के अन्य मानों को ग्रहण न करना, to have a some certain discrete values. आवेश किसी भी पिंड पर अगर हम आवेश की बात करें तो वह एक इलेक्ट्रॉन पर उपस्थित आवेश के पूर्ण गुणज के रूप में होगा। अर्थात किसी भी पिंड पर अगर हम आवेश की बात करें तो वो या तो plus minus one E, plus minus two E, plus minus three E, dot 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 plus minus N E होगा, जहां एन पूर्णांक संख्या है एक दो तीन चार ई। एक इलेक्ट्रॉन पर उपस्थित आवेश, जिसका मान पहले भी मैंने बताया था, one point six into ten to power minus nineteen coulomb होता है। इस प्रकार किसी भी पिंड पर आवेश का एक निश्चित मान ही हो सकता है, वह समस्त मानों को ग्रहण नहीं कर सकता है, जिसे हम आवेश का क्वांटीकरण कहते हैं। आवेश के क्वांटीकरण का कारण, आवेश के क्वांटीकरण का मुख्य कारण है कि हम एक पदार्थ से दूसरे पदार्थ में या एक परमाणु से दूसरे परमाणु में एक पूर्ण इलेक्ट्रॉन का ही स्थानांतरण कर सकते हैं, अर्थात आवेश अविभाजित है। परंतु आधुनिक युग में अब आवेशों के भी मूल कण हैं, फंडामेंटल पार्टिकल्स हैं, जो क्वार्क सिद्धांत में आता है, जिसको हम बाद में बात करेंगे। लेकिन वहाँ भी आवेश के क्वांटाइजेशन के सिद्धांत का पालन होता है, यानी एक क्वार्क ट्रांसफ़र होगा तो वो उसी के गुणज में ही ट्रांसफ़र होगा, वहाँ भी वहाँ भी क्वांटाइजेशन के नियम का पालन होगा। अतः क्वांटाइजेशन के हिसाब से किसी पिंड पर उपस्थित आवेश क्यू बराबर किसके होगा, एन ई, जहाँ एन एक दो तीन चार डॉट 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 और ई एक इलेक्ट्रॉन पर उपस्थित आवेश का मान है, जिसे हम उदाहरण से देखते हैं। जैसे यदि किसी धातु की सतह से 100 इलेक्ट्रॉन निकाले गए तो आवेश पर क्या मान है, उसकी प्रकृति क्या होगी। अब ध्यान दें, यहाँ इलेक्ट्रॉनों की संख्या कितनी है, 100, और क्या किए गए हैं, ये निकाले गए हैं, यानी इलेक्ट्रॉनों की संख्या की कमी हुई है। एक इलेक्ट्रॉन पर आवेश कितना है, 1.6 point six into ten to power minus nineteen coulomb. तो क्यू बराबर एन ई से अगर लगाया जाए तो क्यू बराबर हो जाएगा 100 into one point six into ten to power minus nineteen coulomb, यानी one point six into ten to power minus seventeen coulomb.
तथा यहाँ इलेक्ट्रॉन चूँकि निकाले गए हैं, इलेक्ट्रॉनों की कमी हुई है, अतः उस पदार्थ के ऊपर जो प्रकृति होगी वह धनात्मक आवेश की प्रकृति होगी, अर्थात उस पिंड के ऊपर 1.6 point six into ten to power minus nineteen coulomb का धनावेश उत्पन्न हो जाएगा।
बच्चों, अब आप देखें कि क्वांटाइजेशन के ऊपर प्रश्न प्रश्न संख्या चार हमने अभी लगाया, प्रश्न संख्या पाँच आप देखें, जिसमें एक पॉलीथीन के टुकड़े को उनसे रगड़ने पर तीन दशमलव दो गुणे दस घात माइनस सात कूलाम का आवेश आ जाता है। तो आपको बताना है कि इस प्रक्रिया में कितने आवेश स्थानांतरित हुए हैं और क्या इसमें द्रव्यमान भी स्थानांतरित हुआ है। सलूशन आपके सामने है। आवेश था तीन दशमलव दो गुणे दस की घात माइनस सात कूलाम, निकालना था इलेक्ट्रॉनों की संख्या। एक इलेक्ट्रॉन पे आवेश हमें ज्ञात है। फार्मूला Q बराबर एन ई में रखने पर n का मान हमें प्राप्त होगा दो गुणे दस की घात बारह इलेक्ट्रॉन। अब द्रव्यमान में क्या वृद्धि हुई है उसकी बात किया जाए तो एक इलेक्ट्रॉन पे द्रव्यमान होता है नौ दशमलव एक गुणे दस की घात माइनस इकतीस, तो दो गुणे दस की घात बारह इलेक्ट्रॉन पे कितना होगा, सो गुणा कर देने पर m का मान हमें प्राप्त हो जाता है eighteen point two into ten to power minus nineteen K G. इसी प्रकार आप देखें प्रश्न संख्या छः, जिसमें एक पिंड में से एक सेकेंड में दस की घात नौ इलेक्ट्रॉन किसी अन्य पिंड पर स्थानांतरित होते हैं। तो आपसे पूछा जा रहा है कि एक कूलाम के आवेश के स्थानांतरण में कितना समय लगेगा। तो सबसे पहले आप निकालें कि एक कूलाम के आवेश के लिए इलेक्ट्रॉनों की संख्या कितनी होगी और फिर उस इलेक्ट्रॉनों के स्थानांतरण में कितना समय लगेगा, यह ज्ञात करते हैं। इस प्रकार यह मान हमें मिल जाता है। ओके।